हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 2019 की आफटर ये एक रोमैंटिक मुवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ किसी एक सही परसन से मिलने के बाद आपकी लाइफ किस तरह से चेंज हो सकती है आपका जो पुरा बिलिव सिस्टम जो कलत था ये सही कोई बना सकता है तो यही इस प्रिमाइज को लेकर आज की मुवी आती है अप्टर ये मुवी एक नॉवेल पर बेस्ट है और इसका सेकंड बार्ट भी अब आ चुका है और जब ये अवलेबल होगा तब हम इसे भी करेंगे तो चलिए इस मुवी को एक्स्प्रेंट करना स्टार्ट करते हैं इस मुवी की जो स्टोरी है ये हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम अता है टेसा ये हमें सुना रही है टेसा हमसे कहती है कि जब मैं हार्डीन से मिली तब से मेरी पूरी लाइफ चेंज हो गई इसके बाद हम देखते है कि टेसा का है स्कूल खतम हो चुका है कॉलेज के लिए वो अलग शहर जाना चाहती है उसकी मदर उसके लिए बहुत ही वरीड है पर फिर भी अपनी मदर को उसने मना ही लिया है टेसा का एक बॉइफरेंड भी होता है टेसा को उसके नए कॉलेज छोडने के लिए उसकी मदर और उसका बॉइफरेंड ये दोनों फिर जाते है टेसा कॉलेज को होस्टेल में रहने वाली होती है जब वहां उसकी मदर पहुशती है तो Tessa की रूमेट जब उसकी मदर देखती है तो उसे बहुती गलत लगती है यह रूमेट भी Tessa से बात करती है और कहती है कि हम दोनों बहुती मज़े करेंगे without ID उसे कलब में भी वो लेकर जा सकती है मदर को यह बहुत ही bad influence लगता है वो directly Tessa को बाहर बुलाती है मदर कहती है कि तुम यहाँ नहीं रह सकती हम room change कर वालेंगे Tessa कहती है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो तुम मुझपर believe करो मैं कभी भी कुछ भी गलत चीज़े नहीं करने वाली मदर Tessa को कहती है कि सिर्फ तुम्हारा study important है इसी पर तुम्हें focus करना है Tessa भी हा कहती है और उसकी बाद उसकी मदर चली जाती है Tessa का boyfriend भी डर रहा होता है क्योंकि आप वो एक दूसरे से मिलनी पाएंगे तो उनकी relationship का क्या होगा Tessa फिर से अपने रूम में आती है उसकी roommate उसे पुछती है क्या कही बाहर चलना है पर Tessa अप मना कर देती है Tessa ने अपने साथ बहुत सारे books वगरा लाये है उसकी friend कहती है कि इतने books कोन लाता है Tessa बोलती है कि मैं bookish हो मैं हमेज अप पढ़ना मुझे अच्छा लगता है नेक्स डे फिर Tessa अपने class में जाती है वहाँ उसका एक friend बनता है जिसका नाम होता है Landon Tessa economics के class में गई होती है पर actual में उसे English पढ़ना होता है पर English पढ़ने से उसे अच्छी से job नहीं मिल सकेगी उसे जाने के लिए कहती है पर Hardin जो है उसके roommate का friend है Tessa को पहरे लगता है कि उसके roommate का ये boyfriend होगा पर उसके roommate कहती है कि हम दोनों सिर्फ friends है आज Hardin और Tessa की roommate ये दोनों party में जाने वाले है Tessa party में जाने के लिए मना करती है पर Hardin भी कहता है कि तुम्हें देखकर में पार्टी में तुम्हें इमेजिन भे नहीं कर सकता तैसा एक बुक पढ़ रही होती है Harding इसका spoiler देखकर वहां से चला जाता है तैसा बहुत सारा study करती है हमेशा उसके friends को party मिशाते हुए, मज़े करती हुए दिखती है एक दिन उसकी friend उसके पास आथी है और कहती है कि आज पारटि है मेरे साथ तुम चलो Trisa भी इस बार resist नहीं कर बाथी और पारटि में चलने के लिए ready हो जाती है इस पार्टि में हमें hard-earn भी आया हुआ है इंधिकता है Trisa अपने friend के साथ hard-earn के πάश बैठती है सब ड्रिंक कर रहे होते है पर टेसा ड्रिंक नहीं करती फिर भी उसके फ्रेंड उसे एक छोटा सा पेक बना कर दे दिते है इसके बाद यह गेम खिलने लग जाते है यह जो गेम है यह truth and dare का game है टेसा का जान साता है तो टेसा truth choose करती है एक लड़की उसे बुख थी है कि ऐसा एक weird place बता जहाँ पर तुम intimate हो चुकी होगी टेसा uncomfortable हो जाती है सब को पता चल जाता है कि टेसा अब तक किसी के साथ भी intimate नहीं हुई है इसके बाद वो टेसा को डेर देते हैं टेसा को कहते हैं कि हार्डिन को उसे kiss करना पड़ेगा हार्डिन उसके पास जाता है पर टेसा कहत कि यह stupid game में नहीं खेलने वाली यह कैकर पाहर निकल जाती है उसे फिर उसका boyfriend का call आता है आज उसके boyfriend से वो बात करने वाली थी पर वो इस पार्टी में आई है इसी वज़े से वो बात नहीं कर पाई उसके boyfriend को पार्टी का आवाज आता है वो समझ जाता है उससे बुछता ह क्या तुमने ड्रिंक की है टेसा भी सब कुछ सच सच बता देती है उसका boyfriend इस पर नाराज हो जाता है और इसके बात इन दोनों का जगड़ा हो जाता है टेसा फिर इस पार्टी में शान्ति डुड़ने के लिए उपर की कमरे में आ जाती है इस कमरे में बहुत सारी books है उसक टेसा एक passage वो उससे सुनाता है टेसा उसके पुछती है कि क्या तुम ड्रंक हो गालिंग कि नहीं बहुते है और वहाँ से चलना जाती है टेसा एक्च्वल में हाडीं sa बहुत ही नेक्स दिन लिट्रेचर के क्लास में हार्डीन और टेसा यह दोनों होते हैं इस क्लास में एक बुक पर डिसकेशन होती है जिसका नाम होता है प्रैड एंड प्रेजुडाइस यह वी एक रोमेंटिक नौवल था इस बुक के बारे में डिसकेशन स्टार्ट होती है तो हार्ड दीए यह उससे कहती है कि कैसा लड़का है। ऐसे कौन बात करता है। Landon और Hardin action में related है। Hardin के फादर और लेनदन की मदर इन दोरों में अब शाधी होने वाली है। उसके बाद, यह step brothers बन सकते हैे। यहाँ हमें पता चलता है, कि हार्डिन चांसलर का बेटा है नेक्सिन में हम देखते है कि टेसा अपने फ्रेंड के साथ बाहर आई हुई हुई होती है उसकी फ्रेंड एक टैटू बनवा रही है उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुम भी टैटू बनवा सकती हो पर टेसा गेती है कि अगर मेरी मदर को पता चला तो उजे मार ही डालेगी उसकी मदर हमेशा सी उसकी लाइफ प्लान करती आई है उसका जो बॉइफरेंड ने उसकी मदर नहीं चुस किया है टेसा इससे फ्रस्टेटेड है पर वो अपनी मदर की सब बाते मानती है नेक्सड़म देखते है कि टेशा जब कैफे में होती है तो उसे हार्डिन फिर से मिलता है वो टेशा से कहता है कि मैं तुम्हारे रूम्मेट का फ्रेंड हूँ बहुती बीड़्ीफुल लगता है हार्डिन अपने शर्ड उतारता है और लेग में फोच जाता है वो TESA को भी बुलाता है TESA पहले मना करती है क्योaking उसके पास कपड़े नहीं है और Hardin कहता है कि तुम मेरा शर्ट पहन सकते हो पानी में आकर TESA Hardin से बोचती है कि तुम इस वर्ल्ड में किस से सबसे जाधा प्यार करते हो Hardin कहता है कि यह answer तो easy है मैं सबसे ज़्यादा अपने आप से भी प्यार करता हूँ Hardin डेसा से पुछता है कि तुम्हेरे boyfriend का नाम क्या है डेसा कहती है कि उसका नाम Noah है वो high school में है Hardin पुछता है कि तुम्हें पाने के लिए उसने ऐसा क्या किया डेसा कहती है कि वो बहुत ही nice है Hardin कहता है कि nice का यह दूसरा मिनिंग boring है Hardin फिर उससे कहता है कि सास लो और यह दोनों underwater चले जाते है यह उपर आते है तो Hardin कहता है कि क्या तुमने यह सुना पुरा silence था यह सबसे ज़्यादा peaceful है यह दोनों फिर एक दूसरे के करीब आ जाते है टेसा फिर कहती है कि तुमने तो कहा था कि हम दोनों सिर्फ friends रहेंगे Hardin बोलता है कि हम कभी भी friends नहीं रह सकते इसके बाद यह दोनों एक दूसरे को किस कर लेते है यह पूल से बाहर आते है और Hardin टेसा को टच करने लग जाता है कुछी seconds में उसे टच करना हो बन कर देता है टेसा उसे बुछती है कि तुम stop क्यों हो गए Hardin कहता है कि हमारे बास बहुत time है इस relationship को वो slowly progress करना चाता है इसके बाद यह दोनों restaurant में आ जाते है एक दुसरे से बहुत बाते करते है टेसा उससे बुछती है कि तुम love पर believe क्यों नहीं करते है Hardin कहता है कि of course मैं करता हूँ टेसा कहती है कि तुमने तु उस class में कहा था कि तुम love पर believe नहीं करते है Hardin फिर कहता है कि मेरी हर बात पर तुम believe मत करना हार्डिन के फ्रेंड्स फिर वहां जाते हैं इसे ज़रा awkward मेसुस होता है और वो टेसा को लेकर वहां से चला जाता है टेसा भी ये notice कर लेती है उसे confront करती है हार्डिन कैता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है टेसा हार्डिन से कहती है कि अब मैं मेरे boyfriend से break up कर ले थी हूँ उस पर cheat करना गलत होगा Hardin पलट जाता है और कहता है कि मैं तुम्हें date नहीं करने वाला वो dating पर believe नहीं करता टेसा को बहुत गुसा आता है और वहाँ से चली जाती है रात में फिर से उसे Hardin की सबने आते है नेक्स डे आता है तो टेसा का boyfriend उसे मिलने के लिए आता है टेसा इसे देखकर बहुत ही खुश होती है आज रात जंगल में एक wildfire है जहाँ सब लोग party के लिए आते है टेसा और उसके boyfriend भी बहुत आता है यहाँ पर सब लोग फिर एक game खेलने लग जाते है यहाँ पर हार्डिन भी आया है एक लड़का टेसा से बत्तमीजी करता है और पीचे नहीं हट रहा होता हार्डिन को उससा आता है वस लड़के को बहुत मारता है रात में हम देखते हैं कि टेसा का boyfriend आज रात उसके साथ ही रुखता है boyfriend सो जाता है तो भी टेसा को उसके friend Landon का message आता है हमें पता है कि Landon और Hardin एक ही घर में रहते हैं आज Hardin और उसके फादर का बहुत बड़ा जगड़ा हुआ है Hardin बहुत ही हर्ट है इसलिए Landon टेसा को उसके पास बुलाता है Landon टेसा को सब कुछ situation बताता है जब Hardin और उसके फादर की fight हुई थी तो टेसा का नाम भी आ चुका था Hardin और डेसा की बीच में जोसफ हुआ था इसी वज़े से Hardin जरा upset है टेसा फिर Hardin के पास आती है Hardin केता है मेरे फादर फिर से शादी करने वाले है यह उससे सही नहीं लगता उसकी मदर लंडन में है और उसके financial situation बहुत ही खराब है और फिर भी उसके फादर किस तरह से जी सकते है आज Hardin ने बहुत सारी दारू भी भी होती है Hardin गुसे में दारू की बॉटल तोड़ देता है टेसा उठाने लग जाती है तो इसके हाथ पे चोट आ जाती है Hardin जल्दी से उठकर उस पर मलम पट्टी विकरा करता है वो टेसा को कहता है मैंने तुमारे साथ जो भी सब किया इसके लिए मैं बहुत ही सौरी हू Hardin कहता है कि मैं गलत था मुझे लगता था कि मुझे डेटिंग नहीं करने चाहिए पर वो अब टेसा से मिल चुका है तो उसे टेसा के साथ ही रहना है Hardin फिर टेसा को अपने रूम में लेकर जाता है ये दोने एक दूसरे को किस करते है कडल करते हुए ही रात में सो जाते है सुबा जब टेसा उठती है तो उसके बॉइफरेंड के उसे बहुत सारे कॉल आया हुए होते है टेसा जल्दी से अपने बॉइफरेंड के पास बोशती है तो उसका बॉइफरेंड उसे बुशता है कि आचानक से रात में तुम कहा चली गई थी टेसा कहती है कि मेरे एक फ्रेंड को हेल्प की ज़रूरत थी है उसका बॉइफ्रेंड उसे पूछता है यह ऐसा कौन सा फ्रेंड था इन दोनों में बात ही हो रही होती है तब ही हार्डिन वहाँ जाता है टेसा का बॉइफ्रेंड सब कुछ समझ गया है वो गुसा होकर वहाँ से चला जाता है टेसा का यह boyfriend उसका paste friend भी है वो बच्वन से लेकर आज तक एक दूसरी के अच्छे friends रहे हैं उसका अपने boyfriend से break up होता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है एक दो दिन वो किसी से भी बात नहीं करती इसके बाद हम देखते हैं कि टेसा हार्डिन से मिलने के लिए आती है यह दोनों rooftop पर बात करते हैं टेसा हार्डिन से कहती हैं कि वो मेरा बहुत ही अच्छा friend था पर तुम उससे बहुत ही जादा हो तुम मेरे life का एक बड़ा part बन चुके हो यह दोनों एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने लग जाते हैं अलग-अलग जगा जाते हैं एक दिन जब यह लाबरेरी में होते हैं तो लाबरेरी ट्लोस होने के बाद भी यही वो छुप जाते हैं हार्डिन टेसा को एक romantic book पढ़कर सुनाता है इनकी relationship बहुत ही अच्छे से चल रहे होते हैं एक दिन टेसा और हार्डिन टेसा के रूम में make out कर रहे होते हैं तब टेसा की मदर वहाँ जाती है टेसा की मदर टेसा से बहुत निनाराज है उसे कहती है कि तुम्हें पढ़ाई करने के लिए यहां बेजा था तुम यह सब क्या कर रही हो टेसा कहती है कि तुम गलत समझ रही हो मदर उसे कहती है कि अभी क्या भी तुम उसे break up कर लो टेसा यह करने के लिए मना कर देती है टेसा की मदर उसे कहती है कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारे पैसे वेगरा सब कुछ में बन कर दूंगी पर टेसा अभी भी ये मानने के लिए रेडी नहीं है निक्स डे टेसा हार्डिन को एक जगा पर लेकर आता है उससे कहता है कि मेरे फादर की फ्रेंड की ये जगा है उसके फादर की फ्रेंड एक आर्टिस्ट है और वो अलग कंटरी में रह रही है उसका गहर है पर कभी वो इसे विसिट नहीं करती हार्डिन टेसा को कहता है कि हम दोने यहां रह सकते है टेसा इसे लेकर सप्राइस्ट होती है Hardin कहता है कि मैंने सुना था कि तुम्हारी मदर तुम्हें सपोर्ट नहीं करने वाली एसी वाज़े से यह मैं अब रेंड करने वाला हूँ Hardin अच्छे से इस रिलेशनशिप के लिए कमिट कर रहा है तो Tessa भी बहुत ही खुश होती है As a happy couple एक दुसरे को romantic stories पढ़कर सुनाते हैं Sunset देखते हैं अलग-अलग जगा पर जाते हैं एक दिन एक्वारियम में आय हुए होते हैं Hardin टेसा से कहता है कि कभी-कभी मैं बिलिव नहीं कर पाता कि तुम मेरी life में हो वो Tessa से बहुत प्यार करने लग गया है उसे कभी-कभी लगता है कि टेसा को deserve नहीं करता पर Tessa उसे चूप कराते थी हैं उसे कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है इसके बाद हम देखते हैं कि Hardin के फादर की marriage का आज दीन आता है उसके फादर एक बड़ी party रखते हैं Hardin बहुत uncomfortable महसुस करता है पर उसे फिर भी वहाँ आना पड़ता है उसे support देने के लिए Tessa भी उसके साथ आती है Tessa Hardin के फादर से मिलती है उसे वो बाते करने लग जाती है Hardin के फादर Tessa से पुछते हैं किस subject में तुम master's कर रही हो Tessa के थी कि मैं economics में कर रही हूँ पर actual में उसे literature में interest है Hardin के फादर केते हैं कि अगर तुम्हें financial stability चाहिए तो मेरा एक friend है जिसकी publishing company है यहाँ पर तुम काम कर सकती हो Tessa को भी सुनकर अच्छा लगता है इसके बाद यह सब dinner table पर बैठते हैं तो Hardin के फादर toast करते हैं उसके फादर केती कि मेरे life में बहुत सारे गलत चीज़े थी पर अब उनके जो new wife है उनसे जब वो मिले तो सब कुछ सही हो गया उने जिने का एक नया रास्ता अब मिला है Hardin के बारे में भी बहुत अच्छी चीज़े उसके फादर कहते हैं Hardin इस पर भी गुस्ता हो जाता है वो टेसा से कहता है कि जब मैं छोटा था तो मेरे फादर हमेशा से ड्रिंक करते थे कभी भी अच्छे फादर वो नहीं थे अब वो अच्छानक से कैसे वदल सकते हैं उसके फादर ने बहुत सारे लोगों से पैसे भी लिये थे इसी वज़े से उसके मदर को भी एक बार मार खाना पड़ा था उन्हें फादर को बहुत ही हेट करता है फादर का टोस्स खतम हो जाने के बाद फादर हादीन से मिलने के लिए आते हैं हादीन अफसेट है और उनसे जगड़ा ही करने वाला है तब ही टेसा उसे रोक लेती है यह दोनों फिर डांस करते हैं जब घर बहुचते हैं तो पहली बार आज रात वो इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद नेक्स डे हम देखते हैं कि टेसा अपने कॉलेज में होती है तब ही उसे एक लड़की मिलने के लिए आती है जिसका नाम होता है मॉली या हार्डिन की ही एक फ्रेंड है टेसा से बुछती है तुम्हेरा पोईफ्रेंड कहीं दीखनी रहा हार्डिन की फ्रेंड को हार्डिन और टेसा की बीच में जो रिलेशनशिप है इसके बारे में पता नहीं है टेसा कहती है कि मैंने उसके साथ ब्रेक अप कर लिया है या मॉली को पता चलता है कि टेसा और हार्डिन डेट कर रहे है इन दोन में बहुत ही awkward conversation होती है ऐसा को यह बहुत ही अजीब लगता है शाब में जब वो घर पर होती है तब हार्डिन के mobile और message आते है मौली ने हार्डिन को उससे मिलने के लिए बुलाया होता है ऐसा है messages देखती है और हार्डिन से कहती है कि वो तुमें क्यों बुला रही है हार्डिन कहता है कि तुम इसे ignore कर दो मैंने उसे reply भी नहीं किया है इसके बाद हार्डिन घर से बाहर निकल जाता है रात हो जाती है पर फिर भी वो घर पर नहीं आता तेसा को already शक है ही तो घर से बाहर निकलती है हार्डिन का एक फ्रेंड उसे मिलता है तेसा उसे बुछती है कि हार्डिन कहा है वो फ्रेंड उसे हार्डिन की location दे देता है तेसा उस restaurant में बहुत जाती है और वहाँ सब हार्डिन के friends विगरा है के पास वो बेटती है वो टेसा से पुछते है कि तुम अपने होस्टेल के रूम में नहीं रह रही हैं तुम कहां रह रही हो टेसा कहती है कि मैं और हारडीन रिलेशनशिप में एक अलग जगा पर रह रहे हैं यह सुनकर मौली को बहुत ही हर्ड मेसूस होता है क्योंकि वो हमेशा से Hardin को पसंद करती थी ये Teysah को कहती है कि तुम्हें सबकुँची से पता नहीं है तभी Hardin वहाँ जाता है Hardin को अब जानना है कि Molly क्या कहना चाती थी Hardin Teysah को बाहर लेकर जाना चाता है पर Teysah यही रुखती है मौली हार्डिन से कहती है कि अब ये जादा आगी चला जा चुका है मौली फिर टेसा को सब कुछ सचस बता देती है वो कहती है कि जिस रात हम truth और dare खेल रहे थे तो वहाँ से चली गई थी तब हमने हार्डिन को एक dare दिया था वो टेसा को एक video दिखाती है जिसमें हार्डिन कहेरा होता है कि वो टेसा को अपने प्यार में गिरा सकता है टेसा को एदेख कर बहुत ही hard मेंसूस होता है टेसा के friends भी आगे वो सबसे कहती है कि तुम सब को पता था और फिर भी तुमने कुछ भी नहीं कहा Hardin उसके पीछे भी जाता है पर Tessa उसे कुछ भी बात नहीं करना चाती है Hardin उसे समझाता है कि मैंने तुम्हें जानने से पहले ये बेट लगाई थी Hardin उसे बताना चाता है कि उसे बहुत प्यार करता है पर Tessa वहाँ से चली जाती है Tessa hurt होकर फिर से अपने घर आ जाती है अपनी मदर से sorry कहती है Tessa की मदर हमेशा उसे जो चाहिए था वही Tessa से करवाती आ रही है Tessa की मदर को भी बुरा लगता है और वो भी Tessa को sorry कहती है इसके बाद Tessa अपने ex-boyfriend से मिलने के लिए आती है Tessa उसे कहती है कि कभी भी तुम hurt हो जाओ ऐसा मैं नहीं चाहती थी Tessa का ex-boyfriend कहता है कि मुझे पता है कि तुम कुभी मुझे hurt नहीं कर सकती है उसने Tessa को माफ कर दिया है वो कहता है कि हम बड़े होते हैं अपने आपको discover करते हैं इसमें कुछ बुरी चीज नहीं है यह दोनों फिर से एक दूसरे के आच्छे friends बन जाते हैं Tessa को भी publishing में कुछ करना है तो hardin के father ने जो publishing company कही थी वहाँ पर वो apply करती है यहाँ पर वो sirak भी हो जाती है Tessa फिर से अपने college में आती है उसका year अब end हो रहा है year के ending में उनके literature class में उस सब को essays लिखने होते हैं इसमें एक बड़ा सा letter hardin ने Tessa के लिए लिखा होता है जो अपने teacher को submit कर देता है teacher यह पढ़ती है और Tessa को दे देती है hardin Tessa को जिस जगा पर पहली बार लेकर आया था लेक के पास वहाँ जाकर रिलेटर पढ़ने लग जाते है इसमें hardin लिखता है कि उन्हें बहुत सारे romantic novels पढ़े है इसमें हमेशा से लिखा था यह पैर के बिना life बहुत ही अधूरी है हमारे अंदर जो भी damage है यह पैर से सही हो सकता है मुझे हमेशा से लगता था कि यह सब गलत है कभी भी मैंने इस पर believe नहीं किया पर जब मैं तुमसे मिला तब से मेरी सब कुछ thinking change हो गए मैं अंदरे में था तुने मेरा हाथ पकड़ा और उजाले में मुझे लेकर गए मैं क्या था कि कभी भी मुझे पता नहीं था तुमने मुझे से पूचा था कि सबसे ज़ादा मैं किस से प्यार कर सकता हो अब उसका आंसर मेरे पास है वो टेसा से अपने आप से भी ज़ादा प्यार करता है वो टेसा से माफी मांगता है टेसा है पढ़ती है और हार्डिन इसके पास आता है टेसा अब उसे माफ कर देती है यही मूवी इंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो फ्लिस वीडियो को लाइक कर दीचे का बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर आता रहता हो तो फ्लिस चैनल को स सब्सक्राइब कर दीचे और बेल इंडूकेशन आइकों दबने में मत भूले है फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यों और आप अपने आपका ख्याल रखिये